आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, आज बात करेंगे Tridax_procumbens, jangal_jagni या श्वेत भृंगराज भी हम कहते हैं। वाइट कलर के आप फूल देख रहे होंगे साथियों। कई सारे औषधीय गुणों के उपयोगों में इसको हम दैनिक जीवन में उपयोग में लाते हैं। साथियों, अगर कहीं घाव या चोट लग गया हो तो इस पत्र को पीसकर घाव पे लगा देना चाहिए। बहते हुए ब्लड को एकदम ठीक कर देता है, सूजन को उतार देता है, आसानी से घाव को हील करता है। इसको आप सुखाकर काढ़ा बनाकर सेवन कर सकते हैं। कई प्रकार के यूरियोलिथिएटिक प्रॉब्लम्स को ठीक करने का कार्य करता है, यानी कि स्टोन की समस्या हो, चाहे किडनीज़ में स्टोन हो, चाहे यूरेटर में स्टोन आ गया हो, उन सबको निकालने का कार्य करता है। डाईयूरेटिक एक्टिविटी इसकी होती है। शरीर के हॉर्मोन्स को रेगुलेट करते हुए मेंस्ट्रुअल साइकिल को ठीक रखने का भी कार्य करता है। साथियों, ये asteraceae कुल का प्लांट है। वाइड थेरापेटिक एप्लीकेशन इस प्लांट की होती हैं। आप इसको सुखाकर पाउडर बनाकर रख सकते हैं। गमलों में लगा लें तो उत्तम होता है, क्योंकि इसकी जड़ें अच्छी सॉइल कंडीशन में अगर लगाई जाती हैं तो अच्छे थेरापेटिक बेनिफिट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। साथियों, प्रोस्टेट की समस्या आजकल पुरुषों में बहुत कॉमन हो गई है। prostate_cancer भी होना, प्रोस्टेट का cyst होना, ये आम बात सी लगने लगी है। ऐसी अगर समस्या है तो इसका दो बार पाँच ग्राम पाउडर लेकर काढ़ा बनाकर सेवन करना चाहिए। काढ़े को धीमी धीमी आंच पर पकाना चाहिए और छान कर शहद मिलाकर सेवन करना चाहिए और काढ़ा पीने के बाद आधे घंटे तक कुछ नहीं खाना चाहिए। तो आप देखेंगे कि काढ़े का जो थेरापेटिक इफ़ेक्ट है बढ़ जाता है। कैंसर सेल को ये ख़त्म करने वाला होता है। Antioxidant, antiviral, antimicrobial properties इसकी होती हैं। यूरिनोजेनाइटल सिस्टम में किसी भी प्रकार का कोई माइक्रोबियल इन्फेक्शन है वो भी दूर हो जाता है। cyst की समस्या है वो दूर हो जाती है। सूजन कहीं हो गई है वो भी ठीक हो जाती है। डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स को ठीक करने का कार्य करता है। अल्सर की समस्या है या बैक्टीरियल पेट में बना हुआ इन्फेक्शन है, स्टोमक में दर्द हो रहा है, पेट में दर्द हो रहा है, खिंचाव हो रहा है, मस्कुलर स्पाज्म हो गया है, उन सबको भी ठीक करने का ये कार्य करता है। साथियों, आप इसका काढ़ा बनाकर सेवन कर सकते हैं या फिर आप इसकी आर्थराइटिस का अगर पेन है तो काढ़ा पी लीजिए, साथ-साथ इसके पत्र की पुलटिस बनाकर बांध दीजिए तो आप देखेंगे कि आसानी से आर्थराइटिस की कंडीशन इम्प्रूव हो जाती है, पेन में आसानी से रिलीफ अपने को हो जाता है। और हार्मोनल लेवल पर जब ये अपना कार्य करता है तो बार बार होने की जो समस्या है, खिंचाव की जो समस्या है, सूजन की समस्या है, वो भी नहीं होती है। स्किन की प्रॉब्लम्स को भी ठीक करने का ये कार्य करता है। रेमिटेंट फीवर में भी आप इसको दे सकते हैं। पित्त और कफ के समन करते हुए शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का ये कार्य करता है। प्रकृति का दिया हुआ वरदान है। बहुत सारे औषधीय गुण इसके हैं, लेकिन समय का ध्यान रखते हुए सभी को कवर करना आसान नहीं है। लेकिन फिर भी आप अधिक जानकारी के लिए हमसे ईमेल के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। गैंग्रीनस अगर घाव हो गया है, भर नहीं रहा है, उसमें भी इसके पत्र का पेस्ट बनाकर आप भर दीजिए, gangrene की समस्या भी दूर हो जाती है। warts की समस्या हो वो भी ठीक हो जाती है। पत्र का पेस्ट बनाकर आप लगा दीजिए, मस्से जो हैं वो आसानी से ठीक हो जाते हैं। काफ़ी अच्छे इसके औषधीय उपयोग हैं और आप इसको अपने अच्छे औषधीय स्वास्थ्य के लिए उपयोग में ला सकते हैं। आइडेंटिफाई कर लीजिए, देखने में आजकल फ्लावरिंग स्थिति में है, आप इसको पहचान सकते हैं। श्वेत भृंगराज भी इसी को कहा गया है। लिवर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालते हुए, हेपेटाइटिस की समस्या को दूर करते हुए, ब्लड के प्यूरिफिकेशन करते हुए, वाइटल ऑर्गन्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हुए सभी प्रकार के रोगों से हमें निजात दिलाता है। देखने में, कहने में तो ये वीड आता है, लेकिन समस्त भारत में ये पाया जाता है। अच्छे औषधीय गुणों के लिए आप इसको ऑर्गेनिकली कल्टीवेट कीजिए, गमले में लगा लीजिए। और अधिक जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। सुबह साढ़े छः बजे फिर एक नए प्लांट के साथ मिलेंगे। इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार। जानकारी को ज़रूर शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इस जानकारी से लाभान्वित हो सकें। अपना अच्छा स्वास्थ्य आप बनाए रखें। आप सभी को मेरा प्रणाम, नमस्कार।